Hello everyone, welcome to my channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। दोस्तों आज आप लोगों के सामने स्टॉक लेके आ गया हूं मैं ITC लिमिटेड फिर से। अब देखिए ITC लिमिटेड के अंदर जो भी रिवर्सल हो रही है इसके लिए आपको मैंने स्ट्रैटेजी भी बता दिया था और बैकअप कैपिटल कैसे लेके चले वो भी पिछले वीडियो में बता दिया था। अगर स्टॉक रिवर्सल जा रहा है तो स्ट्रैटेजी काम करती है नहीं करती है आपको भी पता लगेगा ना दोस्तों। देखिए अगली अगली बार जो पिछली बार हम लोगों ने इसके अंदर प्रॉफिट कमाया है वैसा ही प्रॉफिट हम लोग आगे चल के भी कमाने वाले हैं दोस्तों ITC लिमिटेड के अंदर। इसके लिए थोड़ा पेशेंस रख के चलिए, आगे चल के यहाँ पे जो भी फ्रेश एंट्री करना चाहते हैं यहाँ से भी स्ट्रैटेजी क्या होगी, कौन से कौन से लेवल पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है और कौन से लेवल पे ब्रेक करेगा तो फिर कौन सा लेवल पकड़ेगा, वो भी आज के वीडियो में मैं आप सभी को डिटेली बताने वाला हूँ। जो भी 190, 186, 180, 175 जिधर भी एंट्री करके चल रहे हैं, मैं एक ही बात कह रहा हूँ दोस्तों, होल्ड करके चलिए। इसके अंदर आपको डबल से ट्रिपल प्रॉफिट होगा। डबल से ट्रिपल प्रॉफिट क्यों होगा दोस्तों? क्योंकि वी आर डूइंग एवरेज, हम लोग स्टॉक के अंदर एवरेज कर रहे हैं। 170 के बाद हमारा एवरेज रुक जाएगा। जो शॉर्ट टर्म टारगेट्स है हमारे शॉर्ट टर्म टारगेट्स के अंदर जो हमारा 210 टारगेट है, इसके अंदर 190 टारगेट है, जो 180, 176 के पास एंट्री करके चल रहे हैं वो सभी के टारगेट्स आपको 190 के पास एग्जिट हो जाएंगे दोस्तों। अगर ये स्टॉक रिवर्सल हुआ 170 पे हम लोग एवरेज करने लगे, यहाँ से ब्रेक लेवल कर रहा है तो देखिए स्टॉक के अंदर एवरेज करना छोड़ दीजिए, स्टॉक को मंथली टारगेट्स के लिए छोड़ दीजिए दोस्तों। यही मैं आज के वीडियो में आप सभी को डिटेली बताने वाला हूँ। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल के लिए नए हैं, अगर आप पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिए। इस स्टॉक के अंदर जो हम लोगों ने पिछली बार स्ट्रैटेजी बनाई थी, पिछली बार लेवल्स देखे थे, वो लेवल्स नियरली 184 और 182 के लेवल के नज़दीक के लेवल्स थे दोस्तों। हम लोगों की एंट्री हो गई थी 190 और 190 के बिलो जिधर भी 185, 180 किधर भी एंट्री हो चुकी है। इसके अंदर आप सभी को मैंने क्या कहा था, 170 लेवल इसका सपोर्ट लेवल है, ये ब्रेक करेगा तो ही स्टॉक नीचे जाएगा, वरना स्टॉक नीचे नहीं जाएगा दोस्तों। इसके ऊपर आप सभी किधर भी ट्रेड करके चल सकते हैं, ये बात बता दी। और उसके बाद आपको फाइव रुपीज़ सेवन रुपीज़ के हिसाब से स्ट्रैटेजी बता दी और 170 तक हमारा फाइव रुपीज़ का स्ट्रैटेजी चार बार लगेगा, यानी 185, 180, 175, 170 यहाँ तक हमारा एवरेज स्ट्रैटेजी लगेगा, यानी इसका ओवरऑल बिलो ओवरऑल एवरेज बनेगा 180। अगर ये 180 के ऊपर जाने लगा, हमें 190 जो हम लोगों ने बाइंग ली है, यह बाइंग के पास ही हमारा डबल प्रॉफिट होगा। ये आप लोगों को पहले से बताते आ रहा हूँ, अभी भी बता रहा हूँ। अगर ये स्टॉक हमारा 170 लेवल दोस्तों, कौन सा 170।
लेवल ब्रेक कर रहा है तो हम लोग एवरेज स्ट्रैटेजी छोड़ देंगे, इसे हम लोग मंथली टारगेट्स के लिए रख देंगे, पर लॉस में एग्जिट नहीं होंगे। कभी भी मैं लॉस में एग्जिट किसी को नहीं कराता हूं, आपको भी बोल रहा हूं दोस्तों, थोड़ा पेशेंस लगा के चलिए, इसके अंदर आप सभी को अच्छा खासा प्रॉफिट होगा और प्रॉफिट में ही आप 190 पे एग्जिट होंगे। हमारे शॉर्ट टर्म टारगेट्स 210 है। अगर आप 190 पे भी एग्जिट नहीं करना चाह रहे हैं एवरेज के साथ तो आप 210 पे एग्जिट कर सकते हैं। 190 पे मैं एग्जिट करने के लिए क्यों कहता हूँ, क्योंकि हमारा इसके अंदर ओवरऑल एवरेज बनते हुए चार बार हमारा कैपिटल इसमें लग चुका है। उसके हिसाब से कैपिटल एक डेढ़ महीने के लिए स्टॉक में अटका के रखना ये भी हमारे लिए बहुत आ, गलत बात होगी दोस्तों, क्योंकि देखिए एक स्टॉक हम एक स्टॉक में हमारा पूरा कैपिटल लगा हुआ है या स्ट्रैटेजी मेंटेन करके हम लोग कैपिटल लगा के बैठे हैं, उसके अंदर एक महीने में टारगेट्स अचीव हो रहे हैं तो ठीक है, पर उसके बाद रिवर्सल हो गया तो जो हमारा बैकअप कैपिटल है वो हम लोग एवरेज करते ही रहेंगे। पर एक महीने के लिए या एक दो हफ्ते के लिए भी हमारा जो पूरा बैकअप कैपिटल लगा के रखते हैं तो 190 पे एग्जिट होना ही अच्छा होगा। इसीलिए मैं 190 पे ही आप सभी को एग्जिट कराता हूं, जो भी मंथली वीकली टारगेट्स के लिए एवरेज करते हैं दोस्तों। अब देखिए इसके अंदर शॉर्ट टर्म, शॉर्ट टर्म के लेवल कैसे हैं, इसके अंदर शॉर्ट टर्म में एवरेज कैसा मेंटेन करें ये भी बताया था। अगर आप 210 पे लिए हैं तो 190 पे एवरेज करिए, 170 पे एवरेज करिए, क्योंकि इसके अंदर आपके तीन एवरेज ही बनेंगे, मिड रेंज एवरेज आपका 190 बनेगा। अगर यहाँ से सपोर्ट लेवल ब्रेक कर रहा है तो स्टॉक आपको दोस्तों ओपनली बता रहा हूँ, स्टॉक आपको 140, 165 ये दोनों के लेवल के बीच ही स्टॉक ट्रेड करता हुआ आप सभी को दिखेगा। इसीलिए 170 पे ही मैं सभी को एवरेज करना, शॉर्ट टर्म के लिए इधर भी खरीदारी करना रुका देता हूं, क्योंकि इससे ज़्यादा एवरेज हम लोग नहीं कर पाएंगे और इधर हम लोग स्टॉक के अंदर होल्डिंग भी नहीं कर सकेंगे। और, और एक चीज़ आपको बता दूं, इसके अंदर आपका साहस बढ़ाने के लिए और एक चीज़ बता दूं, ये जो बहुत इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, जो स्टॉक 190 से लेके हम लोगों को अप मूव नहीं देते हुए लगातार जो भी गिर रहा है दोस्तों, इसके अंदर रैली आएगी तो भी 190 प्लस रैली आ जाएगी इसके अंदर, और ये 210 शॉर्ट टर्म टारगेट से मेरे 210 भी अचीव करके छोड़ेगा ही छोड़ेगा ITC, क्योंकि इसके अंदर जो भी लगातार रैली हमें 140 से देखने को मिली, 170 से देखने को मिली, ये लगातार 210 लेवल भी ब्रेक करके थोड़ा आगे जाके रिवर्सल हुआ। इसके लिए ये डाउन ट्रेंड में रिकवरी कर रहा है, डरने की कोई जरूरत नहीं है। अगर स्टॉक रिवर्सल होगा तो ही ना दोस्तों आपको पता चलेगा इसके अंदर स्ट्रैटेजी मेंटेन करना है नहीं मेंटेन करना है। इसके लिए मैं आज के दिन आरएसआई भी नहीं लेके आया हूँ, डायरेक्ट कैंडल चार्ट पे ही बात करने के लिए, रिवर्सल ले रहा है, स्ट्रैटेजी मेंटेन करने के लिए आप लोगों को कह रहा हूँ, और स्टॉक को होल्ड करके चलिए।
ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन लिंक में लिंक है, लिंक को हिट करिए और ज्वाइन करिए मेरा telegram channel for intraday live tips and stock market updates के लिए। और लाइव मार्केट में आप सभी के सवालों को जवाब देने के लिए मैं सोशल मीडिया का सपोर्ट लिया हूँ, यानी Instagram का सपोर्ट लिया हूं दोस्तों। लाइव मार्केट के अंदर आप कौन से भी स्टॉक में अटके हुए हैं, किधर से निकलना पता नहीं चल रहा है, स्ट्रैटेजी नहीं मालूम हो रही, तो देखिए आप मुझे Instagram पेज पे मैसेज कर सकते हैं। मैं जब मार्केट स्टार्ट होने से लेके बंद हुए तक मैं ऑनलाइन ही रहता हूँ। ज़्यादातर मेल में प्रॉब्लम हो रही थी, इसीलिए आप सभी का काम आसान करने के लिए मैंने लेके आ गया है Instagram का पेज। अब इसका लिंक भी आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं कैंडल चार्ट एनालिसिस के ऊपर। ये जो मैं टारगेट्स आज के दिन निकाला हूँ, ये 21 मंडे सितंबर 2020 को ट्रेड करने के लिए निकाला हूँ दोस्तों। मंडे के दिन बाइंग का पोजीशन बने, सेलिंग का पोजीशन बने, आप मेरे टारगेट ले सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर जो प्राइस एक्शन बनता है, स्टॉक के अंदर जो प्राइस मूवमेंट बनता है, उसके अकॉर्डिंग मैं टारगेट निकालता हूँ, उसके अकॉर्डिंग ही टारगेट देता हूँ दोस्तों। मंडे के दिन अगर आप ट्रेड करना चाहते हैं मेरे लेवल्स पे तो आप अभी स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए। अगर आप मेरे यूट्यूब वीडियो के लिए नए हैं, मेरे लेवल्स मेरे टारगेट्स के लिए नए हैं, तो आप पेपर ट्रेडिंग यानी पेपर वर्क करके भी देख सकते हैं। और मेरे टारगेट्स पे आप ट्रेड कर रहे हैं तो स्टॉप लॉस और टारगेट लगा के चलिए, चाहे वो बाइंग पोजीशन पे लिए आप स्टॉक को, सेलिंग पोजीशन पे लिए इंट्राडे के अंदर। देखिए मेरे टारगेट्स पे कैसे काम करना है ये भी बता देता हूँ। मैं दो टारगेट्स देता हूँ, यानी आप फिफ्टी फिफ्टी का एक भी ट्रेड कर सकते हैं, सेवेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव कर कर भी स्टॉक के अंदर ट्रेड कर सकते हैं। स्ट्रिक्टली बता रहा हूँ, अगर आप मेरे टारगेट्स पे ट्रेड कर रहे हैं तो स्टॉप लॉस टारगेट लगा के चलिए। स्टॉप लॉस हिट हो रहा है तो कितना कम नुकसान हो रहा है, टारगेट हिट हो रहा है तो कितना प्रॉफिट हो रहा है, आपको खुद समझ में आ जाएगा।